तो भाई वैनम के नए थियोरी के चक्कर में मैं फिर से फैंस का दिमाग घुमा रहा हूँ यार एक थियोरी मेरे दिमाग में आई है जो फ्लेस थॉम्पसन और वैनम के फ्यूचर के कनेक्शन को लेकर है अब सो जो फ्लेस थॉम्पसन वही जो पीटर पार्कर को स्कूल में बुडि करता था क्या वैनम का नया होस्ट बन सकता है ? इस थियोरी के हिसाब से एक फाइनल फाइट सीन में अमें दिखता है कि एक सोल्डर के लेक्स काड़ दिये जाते है जनरल तभी उस सोल्डर को थॉम्पसन बुलाता है तियोरी वाले भायों का माना है कि Flesz Thompson ही हो सकता है कॉमिक में भी तो Flesz ने एक वक्त पे Venom के साथ बॉंड किया था और Souller भी बन गया था कॉमिक्स में Flesz Thompson एक बड़ा रोल प्ले करता हुआ दिकाई दी सकता है Venom के साथ Souller बनने के बाद उसका Legs भी खो जाता है और वो एक पॉइंट पे Venom का होस्ट भी बन जाता है तो कुछ fans के कहना है कि अगर ये Scene Venom 3 में है तो हो सकता है वो यहाँ Flesz और Venom का एक अलग लेवल का connection दिखाए अब बात यहाँ खतम नहीं होती मेरे दोस्तों अगर Flesz वाकई Venom का होस्ट बनता है तो क्यों उसको Null के आने में भी कोई रोल होगा थियोरी के हिसाब से जब तक Venom Addie Brock के पास वापस नहीं जाता अगर Null उसका पीचा नहीं चोड़ने वाला मतलब Flesz का character और भी intense बन सकता है Venom की theory में मतलब Venom की story में तो भाय आपको क्या कहना है इस theory के बारे में Flesz Thompson और Venom का यह connection क्या सोच में movie में दिखाए जा सकता है comment में मुझे जरूर बताना और हाँ मैंने अभी अभी जो phone पकड़ा है मेरे हाँ से गिर सभी सकता है तो आपके लिए इतनी मेहनद करता हूँ तो like करो, share करो और दबा के ठोको नहीं करना तो आप लोग real see day